Hello friends, you are welcome to our YouTube channel English Literature 247. As you all know, we have started a series of MCQs और उस सीरीज़ की हमारी ये थर्टी नाइन्थ वीडियो है। इससे पहले थर्टी एट वीडियोस में हमने old English literature, age of Chaucer, age of revival, Elizabethan age, Jacobean and Caroline age, civil war and interregnum period, Restoration age and Enlightenment age को MCQs के माध्यम से डिस्कस किया है। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम Enlightenment age को डिस्कस करेंगे और Enlightenment age पे ये हमारी फोर्थ वीडियो होगी। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, essay on man was published in the year. आपको बताना है कि एसे ऑन मैन कब पब्लिश हुआ था। फर्स्ट है 1709, सेकंड है 1721, थर्ड है 1734, फोर्थ है 1750। इसका सही आंसर है सी 1734। ये जो एसे ऑन मैन है इसे अलेक्जेंडर पोप के द्वारा लिखा गया है और इसे डेडिकेट किया गया है हेनरी सेंट जॉन को। इसे पब्लिश किया गया था 1733 से 1734 के बीच में, इसलिए सही आंसर होगा बी। हमारा अगला क्वेश्चन है सेकंड नंबर का, who wrote whatever is is right, a theme satirised by Voltaire in Candide. ये कहना चाहते हैं कौन सा राइटर है जिसने लिखा है what ever is is right, ये किस राइटर के द्वारा लिखा गया है और ये बेसिकली क्या है, एक थीम है जिसका व्यंग्य किया गया है वोल्टेयर इन कैंडिडे में। तो फर्स्ट है सैमुअल जॉनसन, सेकंड है अलेक्जेंडर पोप, थर्ड है जोनाथन स्विफ्ट, फोर्थ है हेनरी फील्डिंग। और हमारा सेकंड का सही आंसर है B, Alexander Pope. Alexander Pope ने इसको लिखा है अपने एसे ऑन मैन में, जो अभी हमने पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया। इसकी जो कंप्लीट लाइन है यानी कि जो फुल थीम है वो ये है, because man can not know God's purpose, he can not complain about his positions in the great chain of being and must accept that whatever is is right. ये कंप्लीट लाइन है और इसे लिखा गया है अलेक्जेंडर पोप के द्वारा एसे ऑन मैन में। तो ये सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन हमारा है थर्ड नंबर का, which of the following poems popularised optimistic philosophy throughout England and the rest of Europe. ये कहना चाहते हैं कौन सी एक पोएम है जिसने ऑप्टिमिस्टिक फिलॉसफी को पूरे इंग्लैंड में और यूरोप के रेस्ट ऑफ the part में पॉपुलराइज किया है। फर्स्ट है the rape of the lock, second है मोरल एपिस्टल्स, थर्ड है एसे ऑन मैन, फोर्थ है एपिस्टल टू डॉक्टर आर्बुथनॉट और थर्ड का हमारा सही आंसर है सी यानी कि एसे ऑन मैन।
अगला क्वेश्चन हमारा है फोर्थ नंबर का, which of the following poems have been called a heroic comical poem. इसमें से कौन सी एक पोएम है जिसको हीरोइक कॉमिकल पोएम कहा जाता है? फर्स्ट है मैक फ्लेक्नो, सेकंड है द डंसिएट, थर्ड है the rape of the lock, fourth है हुडी हुडी ब्रास। और फोर्थ का फोर्थ का हमारा सही आंसर है सी, हीरोइक कॉमिकल पोएम होती है the rape of the lock. ये जो the rape of the lock है इंपॉर्टेंट पोएम है जिसे अलेक्जेंडर पोप के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है फिफ्थ नंबर का, the closing prayer of moral essays is called. Moral essays के जो क्लोजिंग प्रेयर होता है उसे क्या कहा जाता है? फर्स्ट है द एपिलॉग, सेकंड है the great chain of being, third है द यूनिवर्सल मैन, फोर्थ है द यूनिवर्सल हिम। और फाइव नंबर का हमारा सही आंसर है डी, द यूनिवर्सल हिम। अगला क्वेश्चन हमारा है सिक्स नंबर का, in which of his poem does Pope discuss the characteristics of men and women. ये कहना चाहते हैं कौन सी पोप की एक पोएम है जिसमें वो मेन एंड वीमेन की कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है मोरल एपिस्टल्स, सेकंड है एसे ऑन मैन, थर्ड है the rape of the lock, fourth है एपिस्टल टू डॉक्टर अर्बुथनॉट। और सिक्स नंबर का हमारा सही आंसर है फर्स्ट, यानी कि मोरल एपिस्टल्स। ये जो मोरल एसेज होते हैं इसे एपिस्टल्स टू सेवरल पोएम्स के नाम से भी जाना जाता है। ये फोर पोएम्स की एक सीरीज़ है और इनका सब्जेक्ट होता है एथिकल सब्जेक्ट, यानी कि इसको एथिकल सब्जेक्ट पे लिखा गया है और इसे लिखा गया है अलेक्जेंडर पोप के द्वारा। ये पब्लिश हुआ था 1731 से 1735 के बीच में। अगला क्वेश्चन हमारा है सेवन नंबर का, Who is the speaker in Mac Flecknoe. आपको बताना है कि मैक फ्लेक्नो का स्पीकर क्या है। मैक फ्लेक्नो एक वर्क है जो कि लिखा गया है जॉन ड्राइडन के द्वारा और इसमें जॉन ड्राइडन ने डायरेक्ट अटैक किया है थॉमस शेडवेल पर। इसमें जो रिचर्ड फ्लेक्नो होते हैं वो फादर होते हैं और मैक फ्लेक्नो जो है वो मैक फ्लेक्नो उसका बेटा होता है। तो रिचर्ड फ्लेक्नो जो होता है किंग ऑफ डलनेस होता है और उसी का वारिस अपने बेटे को चूज करता है। क्वेश्चन का आंसर करना है, फर्स्ट है ड्राइडन, सेकंड है शेडवेल, थर्ड है मैक फ्लेक्नो, फोर्थ है फ्लेक्नो। तो सही आंसर हमारा है डी, जो स्पीकर होता है वो फ्लेक्नो होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है एट नंबर का, what happens to Flecknoe at the end of Mac Flecknoe. ये कहना चाहते हैं कि मैक फ्लेक्नो जो कि वर्क है जॉन ड्राइडन के द्वारा लिखा हुआ है, उसमें जो कैरेक्टर फ्लेक्नो होता है उसमें उसके साथ एंड में क्या होता है। फर्स्ट है he is killed by his son, second he disappears through a trap door, third he is blown away by the north wind, fourth he falls into the abyss of ignorance. और हमारा एट नंबर का सही आंसर है बी, वो जो होता है ट्रैप डोर से बाहर चला जाता है, डिसअपियर हो जाता है। अब ये ट्रैप डोर क्या होता है, तो आपने मूवीज़ में या शिप में देखा होगा कि जो ऊपर जो सीलिंग में जो सीलिंग होती है यानी कि जो छत होता है उसमें एक डोर होता है, उसी से लोग ऊपर निकल जाते हैं, उसी को बोलते हैं ट्रैप डोर। अगला क्वेश्चन हमारा है नाइन नंबर का, in which poem does Pope offer a tribute to Longinus, the bold Longinus all the nine inspire. ये कहना चाहते हैं किस पोएम में पोप जो होता है ट्रिब्यूट देता है लॉन्जिनस को इन लाइन के द्वारा। आपको पोएम का नाम बताना है। फर्स्ट है एसे ऑन मैन, सेकंड है एसे ऑन क्रिटिसिज्म, थर्ड है मॉरल एसेज, फोर्थ है विंडसोर फॉरेस्ट। हमारा नाइन नंबर का सही आंसर है बी, एसे ऑन क्रिटिसिज्म। अगला क्वेश्चन हमारा है टेन नंबर का, the Examiner was a dash weekly to which Jonathan Swift contributed regularly. आपको बताना है कि एग्जामिनर क्या था। फर्स्ट है टोरी, सेकंड है विग, थर्ड है एंग्लिकन, फोर्थ है कैथोलिक। और इसका सही आंसर है ए, टोरी। तो एग्जामिनर को हम डिस्कस करते हैं। ये जो एग्जामिनर है बेसिकली ये वीकली पेपर होता है जिसे फाउंड किया गया था, इस्टेब्लिश किया गया था जॉन एंड लेहंड के द्वारा। 1808 में इसे इस्टेब्लिश किया गया था और 1886 तक के ये कंटिन्यू था। इसमें एडिटिंग किया गया था जोनाथन, जोनाथन जो है जोनाथन स्विफ्ट इसके एडिटिंग किए थे रेगुलर बेसिस पे 1710 से 1714 तक, सात सत्रह सौ दस से 1714 तक। और इसने प्रमोट किया था, ये जो पेपर था इसने प्रमोट किया था टोरी प्रोस्पेक्टिव को ब्रिटिश पॉलिटिक्स पर। किसको प्रमोट किया था? टोरी पर्सपेक्टिव को ब्रिटिश पॉलिटिक्स पर प्रमोट किया था, इसलिए टोरी आंसर होगा। उसमें इंग्लिश में दो पार्टीज होती थी बहुत ही पॉपुलर, एक टोरी होती थी और दूसरी विग होती, जो सेकंड ऑप्शन में रखा विग होती थी, एक दूसरे के अपोजिट थी और ये बहुत ही पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टीज थी। अगला क्वेश्चन हमारा है इलेवन नंबर का, Who said about Johnson he has nothing of bear but his skin. ये लाइन किसके द्वारा कही गई जॉनसन के बारे में? फर्स्ट है जोसेफ एडिसन, सेकंड है ओलिवर गोल्डस्मिथ, थर्ड है डेविड गैरिक, फोर्थ है एडमंड बर्क। और हमारा इलेवन नंबर का सही आंसर है बी, ओलिवर गोल्डस्मिथ के द्वारा कहा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेल्व नंबर का, Mister B is a character in the novel. आपको ये बताना है कि मिस्टर बी जो है किस नॉवेल का एक कैरेक्टर है। फर्स्ट है पामेला, सेकंड है जोसेफ एंड्रू, थर्ड है मॉल फ्लेंजर, फोर्थ है जोनाथन वाइल्ड। और हमारा ये सही आंसर ट्वेल्व का है बी, सॉरी ट्वेल्व का सही आंसर है ए, पामेला का एक कैरेक्टर है। पामेला जो कि एक नॉवेल है, इसे लिखा गया है सैमुअल रिचर्डसन के द्वारा और सैमुअल रिचर्डसन ने इसे पब्लिश किया था 1740 में। ये डेट आपके एग्जाम में पूछी गई है, 1740 याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है थर्टीन नंबर का, Who said the proper study of mankind is man, ये स्टेटमेंट किसके द्वारा कहा गया है? फर्स्ट है शेक्सपियर, सेकंड है पोप, थर्ड है जॉनसन, फोर्थ है स्टील। और थर्टीन का हमारा सही आंसर है बी, इसे अलेक्जेंडर पोप के द्वारा कहा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है फोर्टीन नंबर का, Joseph Addison's writing have been deeply influenced by dash poetry. ये कहना चाहते हैं कि जोसेफ एडिसन की जो राइटिंग है वो किस तरह की पोएट्री से प्रभावित थी, इन्फ्लुएंस थी। फर्स्ट है सेल्टिक, सेकंड है फ्रेंच, थर्ड है ग्रीक, फोर्थ है लैटिन। और फोर्टीन का हमारा सही आंसर है डी, लैटिन पोएट्री से प्रभावित थी उनकी राइटिंग। अगला क्वेश्चन है term bathos was first used by. ये कहा जाता है बैथोज जो है, जो कि एक टर्म है, सबसे पहले किसके द्वारा यूज़ किया गया था? फर्स्ट है पोप, सेकंड है शेक्सपियर, थर्ड है आर्नोल्ड, फोर्थ है ड्राइडन। हमारा फिफ्टीन का सही आंसर है ए, इसे यूज़ किया गया था सबसे पहले अलेक्जेंडर पोप के द्वारा। ये जो टर्म होता है इसकी मीनिंग होती है, इसमें जो बैथोज होता है बेसिकली लिटरेरी क्रिटिसिज्म होता है। इसमें क्या होता है कि जो स्पीकर होता है किसी सीरियस मुद्दे पर बात कर रहा होता है और अचानक वो रिडिकुलस मुद्दे पर आ जाता है, उसी को हम बोलते हैं बैथोज। और सबसे पहले इसे यूज़ किया गया था अलेक्जेंडर पोप के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है सिक्सटीन नंबर का, circulating libraries came into vogue, vogue के माने होता है fashion, in Britain during the. ये कहना चाहते हैं सर्कुले सर्कुलेटिंग लाइब्रेरी जो होती हैं वो ब्रिटेन में फैशन में आती हैं किस के दौरान? फर्स्ट है एटीन फिफ्टीज़, सेकंड है एटीन हंड्रेड, थर्ड है सेवनटीन एटीज़, फोर्थ है सिक्सटीन सिक्सटीज़। और हमारा सिक्सटीन का जो है सही आंसर होगा वो है सी, यानी कि सेवनटीन एटीज़। एक व्यक्ति है जिसका नाम है एलन रैमसे। तो एलन रैमसे ने सबसे पहले फर्स्ट सेंचुरी में सबसे पहले सॉरी सबसे पहले इन्होंने ओपन किया था 1725 में। 1725 में सबसे पहले सर्कुलेटिंग लाइब्रेरी इन्होंने ओपन की थी एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में, ठीक है। तो इसलिए सही आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन हमारा है 17 नंबर का, the blue stocking circle ladies were a group of women who are active in second part of dash century. आपको बताना है किस सेंचुरी में एक्टिव थे। फर्स्ट है फिफ्टींथ, सेकंड है एटीन्थ, थर्ड है नाइनटीन्थ, फोर्थ है ट्वेंटियथ। सही आंसर इसका है बी, एटीन्थ। तो इसको समझते हैं ये है क्या। Basically the blue stocking society जो है ये एक informal women's social and educational movement होता है जो कि इंग्लैंड में हुआ था एटीन्थ मिड मिड एटीन्थ सेंचुरी में। इसने एम्फेसाइज किया था एजुकेशन पर और कोऑपरेशन पर। इसे फाउंड किया गया था एलिजाबेथ मॉन्टेगू के द्वारा और एलिजाबेथ मॉन्टेगू ने इसे अर्ली सेवनटीन फिफ्टीज़ में फाउंड किया था। तो सही आंसर होगा बी।
अगला क्वेश्चन हमारा है 18 नंबर का, the character Parson Adams appears in. ये जो कैरेक्टर है पार्सन एडम, ये किस वर्क में अपीयर होता है? फर्स्ट है जोसेफ एंड्रयूज, सेकंड है स्कारलेट लेटर, थर्ड है टॉम जोन्स, फोर्थ है ट्रिस्ट्रैम शैंडी। और हमारा 18 नंबर का सही आंसर है फर्स्ट, यानी कि जोसेफ एंड्रयूज में ये आता है। और इस नॉवेल को लिखा गया है हेनरी फील्डिंग के द्वारा। ये एक नॉवेल है जिसे लिखा गया हेनरी फील्डिंग के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है 19 नंबर का, French Revolution is a poem composed by. First है विलियम ब्लेक, सेकंड है पीबी शेले, थर्ड है कीट्स, फोर्थ है स्कॉट। और इसका सही आंसर है फर्स्ट, विलियम ब्लेक के द्वारा इसे लिखा गया है। फ्रेंच रिवोल्यूशन ये एक जो पोएम है जिसे विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा भी लिखा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी नंबर का, who is the most important writer of the Pindaric odes in English. Pindaric ode का सबसे इंपॉर्टेंट राइटर कौन सा है इंग्लिश में? फर्स्ट है कीट्स, सेकंड है शेले, थर्ड है ग्रे, फोर्थ है ड्राइडन। और ट्वेंटियथ का हमारा सही आंसर है सी, थॉमस ग्रे। थॉमस ग्रे का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है every elegy written in a country churchyard. अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी वन नंबर का, Tom Jones by Fielding appeared in. Tom Jones एक नॉवेल है जो कि हेनरी फील्डिंग के द्वारा लिखी गई है और ये कितनी बुक में अपीयर्ड हुई थी, पब्लिश हुई थी? फर्स्ट है एटीन, सेकंड है ट्वेल्व, थर्ड है एट और फोर्थ है सिक्स। और इसका सही आंसर है फर्स्ट, एटीन बुक में ये पब्लिश हुई थी। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी टू नंबर का, Defoe's characters Moll Flanders and Roxana are. ये कहना चाहते हैं डिफॉइस की एक जो नॉवेल है उसमें कैरेक्टर्स are है मोल फ्लैंडर्स और रोक्साना, ये किस प्रकार के कैरेक्टर हैं? फर्स्ट है प्रोस्टिट्यूट्स, सेकंड है ऑर्फन्स, थर्ड है डांसर्स, फोर्थ है म्यूजिशियंस। सही आंसर ये प्रोस्टिट्यूट होते हैं। तो ये जो इनकी एक नॉवेल है मॉल फ्लैंडर्स, फ्लैंडर्स है, मॉल फ्लैंडर्स इनकी एक नॉवेल है जो कि एक पिकारेस्क्यू नॉवेल है, लिखा गया है DanielDefoe के द्वारा और ये फर्स्ट टाइम पब्लिश हुई थी 1722 में। उन्हीं में ये दो कैरेक्टर यूज़ किए गए हैं जो कि प्रोस्टिट्यूट होते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है ट्वेंटी थर्ड नंबर का। ट्वेंटी थर्ड नंबर का क्वेश्चन है Pope translated Homer's Iliad which was published in installments between. Pope ने ट्रांसलेट किया था होमर्स के इलियड को जो कि इंस्टॉलमेंट में पब्लिश हुई थी कब से कब तक? फर्स्ट है 1715 से 1720, सेकंड है 1716 से 1721, थर्ड है 1717 से 1721, थर्ड है 22, थर्ड है 17, फोर्थ है 1718 से 1723। और हमारा 23 का सही आंसर है फर्स्ट, यानी कि 1715 से 1720।
अगला क्वेश्चन हमारा सेकंड लास्ट है, Deism is the manifestation of enlightenment because of its. Deism जो होता है बेसिकली एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड जो लोग मानते हैं, who believes in the existence of God, उन्हीं को बोलते हैं डेइज्म। तो ये है मैनिफेस्टेशन ऑफ एनलाइटमेंट का, बिकॉज क्योंकि कॉन्सेप्ट ऑफ यूनिवर्सिटी, सेकंड है रिजेक्शन ऑफ रेवलेशन, थर्ड है एक्सेप्टेंस ऑफ रेवलेशन, फोर्थ है emphasis on the philosophy of a work. और इसका सही आंसर है बी। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, satire's my weapon upon I am too discreet to run amok, who said this line. ये लाइन किसके द्वारा कही गई है? फर्स्ट है ड्राइडन, सेकंड है जोस जॉनसन, थर्ड है पोप, फोर्थ है स्विफ्ट। और 25 का हमारा सही आंसर है सी, इसे कहा गया है अलेक्जेंडर पोप के द्वारा। तो ये रहे हमारे आज के क्वेश्चन, हमें उम्मीद है आपको ज़रूर समझ आए होंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.